ऑनलाइन पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए RTGS, IMPS, NEFT और UPI का इस्तेमाल किया जाता है। कौन सा Payment Method कब और कैसे उपयोग करना चाहिए, तो इस वीडियो के लास्ट तक आप बने रहिए। इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाले हैं RTGS, IMPS और NEFT और UPI के बारे में। तो ये सब क्या है और कैसे उपयोग किया जाता है, इस वीडियो में आपको जानकारी मिलने वाला है। तो इस वीडियो के लास्ट तक आप बने रहिए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहले हम समझते हैं RTGS के बारे में। RTGS का फुल नाम होता है real time gross settlement. RTGS real time fund transfer system. एक बैंक से किसी दूसरे बैंक में पैसा अगर आपको भेजना है, RTGS के सहायता से आप भेज सकते हैं।
RTGS को आरबीआई के द्वारा चलाया जाता है, मैनेज भी किया जाता है। RTGS से फास्ट मनी ट्रांसफ़र होता है और ये सिक्योर भी होता है। RTGS से मनी ट्रांसफ़र कितना किया जाता है, तो RTGS से मनी ट्रांसफ़र आप मिनिमम जो है दो लाख रुपया कर सकते हैं, यानी कि कम से कम आप दो लाख रुपया मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं RTGS से। और मैक्सिमम की कोई भी लिमिट नहीं है, बीस लाख पच्चीस लाख आप जितना करना चाहते हैं कर सकते हैं। RTGS से मनी ट्रांसफ़र करने के लिए आपको कितना चार्ज देना पड़ता है, तो RTGS से अगर आप मनी ट्रांसफ़र करते हैं नेट बैंकिंग से या फ़ोन बैंकिंग से ऑनलाइन, तो आपको कोई भी चार्ज नहीं देना पड़ता है। तो आप फ्री ऑफ कॉस्ट RTGS के माध्यम से मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं ऑनलाइन। अगर आप ऑफलाइन करते हैं ब्रांच में जाके या बैंक में जाके, तो आपको यहाँ पे चार्ज देना पड़ता है। जैसे कि आप दो लाख मनी ट्रांसफ़र करेंगे तो आपको पच्चीस रुपये प्लस जीएसटी आपको देना पड़ेंगे। अगर आप दो लाख से पाँच लाख करना चाहते हैं मनी ट्रांसफ़र RTGS के द्वारा, तो आपको जो है पच्चीस रुपये और जीएसटी अलग से आपको देना पड़ेगा। अगर आपको पाँच लाख से ऊपर करना है मनी ट्रांसफ़र, तो आपको पचास रुपये प्लस जीएसटी आपको लगेगा। ये RTGS अगर आप ऑफलाइन करते हैं मनी ट्रांसफ़र, तो ये सब आपको चार्ज देने पड़ सकते हैं। RTGS से मनी ट्रांसफ़र करने के लिए क्या समय सारणी है पैसा ट्रांसफ़र करने के लिए, तो मैं आपको बता दूं, पहले ये नियम था कि आप जो है वर्किंग डेज में ही पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर बैंक का हॉलीडे रहता है तो आप पैसा ट्रांसफ़र नहीं कर पाएंगे RTGS के माध्यम से। लेकिन आरबीआई ने एक ऐलान किया है कि अब जो है सप्ताह के सातों दिन और घंटे के चौबीस दिन आप जो है मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। साल के तीन सौ पैंसठ दिन आप जो है RTGS के माध्यम से मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। बैंकिंग नेट बैंकिंग से RTGS के द्वारा अगर आप मनी ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो उस लाभार्थी का आपको बेनिफिशरी ऐड करना पड़ेगा। बेनिफिशरी ऐड करने के लिए आपको पता होनी चाहिए उनका नाम और उनका खाता और उनका आईएफएससी कोड। इसके जरिए आप जो है बेनिफिशरी ऐड करके RTGS से नेट बैंकिंग के द्वारा मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। दूसरा तरीका है मनी ट्रांसफ़र करने के लिए NEFT.
National electronics fund transfer. NEFT से एक रुपया से लेके पच्चीस लाख रुपये तक आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। NEFT की जो है टाइमिंग सुबह सात बजे से लेके सात बजे शाम तक होती है। इसी बीच आप कभी भी मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके बाद या इससे पहले आप करते हैं तो अगले वर्किंग डेज में काउंट किया जाएगा। NEFT से पैसा भेजने के लिए तीन से छः घंटे का टाइम लगता है या इससे अधिक भी लग सकता है। हम चार्ज की बात करें तो यहाँ पे ऑनलाइन चार्ज आपसे नहीं लिया जाएगा। दूसरा तरीका है मनी ट्रांसफ़र करने के लिए IMPS immediately payment service. Account से किसी दूसरे अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र करने के लिए इसे यूज किया जाता है। आप पर डे जो है एक लाख रुपये आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं और इसमें जो है समय सारणी ट्वेंटी फोर बाय सेवन आप कभी भी पेमेंट ट्रांसफ़र कर सकते हैं IMPS से। अगर आप IMPS से मनी ट्रांसफ़र करते हैं ऑनलाइन तो आपसे कोई भी चार्ज नहीं लिया जाएगा। ऑफलाइन मनी ट्रांसफ़र करने पे आपसे चार्ज लिया जाएगा। और चौथा तरीका है UPI, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। इससे आप जो है एक दिन में दस ट्रांजैक्शन कर सकते हैं और एक दिन में आप एक लाख रुपया मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसमें कोई भी चार्ज नहीं लगता है और यहाँ पे ट्वेंटी फोर बाय सेवन आप जो है मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। वैसे आप किस Payment Method का इस्तेमाल करते हैं आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, RTGS, IMPS, NEFT या फिर UPI। तो अगर आप इस वीडियो को यहाँ तक देख रहे हैं अपना कीमती समय निकाल के तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर किसी और टॉपिक पे वीडियो देखना आप चाहते हैं उसका आप कमेंट कर सकते हैं और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको मिलता रहेगा।